मानसून के साथ भारी बारिश आफत बनकर आई है। कई राज्यों में बारिश में सड़क पर बाढ़ जैसे हालात हो गए हैं। इसी बीच एक video सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है, जहां एक school bus पानी में आधी डूब गई। मौके पर पहुंचे लोगों ने किसी तरह बस में सवार तीस बच्चों को बाहर निकाला। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Video Telangana के Mahbubnagar का है। viral video में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि किस तरह से बच्चों का Rescue किया जा रहा है। गनीमत रही कि समय रहते स्थानीय लोगों ने बच्चों को बाहर निकाल लिया, नहीं तो कोई बड़ा हादसा हो सकता था। गौरतलब है कि Telangana के निचले इलाकों में जलभराव हो जाने के कारण शुक्रवार सुबह रेलवे अंडरब्रिज पार करते समय ये school bus अचानक बाढ़ में घिर गई। बस ड्राइवर बच्चों को स्कूल लेकर जा रहा था। अंडरपास के नीचे पानी भरा हुआ था। ड्राइवर को पानी की गहराई का अंदाजा नहीं था, इस कारण वे आगे बढ़ता चला गया। हालांकि आगे जाकर वे बाढ़ के पानी में फंस गया। पुलिस के मुताबिक बस पानी में आधी डूब गई थी। जैसे ही लोगों को इसका पता चला तो वे मदद के लिए आगे आए। पुलिस के मुताबिक कोई हताहत नहीं हुआ है। आपको बता दें कि Mahbubnagar जिले में पिछले दो दिनों से भारी बारिश हो रही है। पूरे Telangana राज्य में मानसून सक्रिय होने के कारण कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट भी जारी किया गया है। मौसम विभाग ने आने वाले दिनों में Telangana में भारी बारिश की आशंका भी जताई है। इस स्टोरी में अभी के लिए बस इतना ही। अगर आपको भी ये स्टोरी पसंद आई हो तो Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।